गुड मॉर्निंग, नमस्कार, प्रणाम। आप सभी का mechanical at ease YouTube channel पे हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं JuniorResearchFellow पोस्ट निकली हुई है MTRDC Bengaluru में, जिसे हम microwave tube research and development centre के नाम से भी जानते हैं। तो देखते हैं हम यहाँ जो पोस्ट निकली हुई है वो है इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स के कैंडिडेट हैं उनके लिए और Mechanical के कैंडिडेट हैं उनके लिए। तो चलिए, फर्स्ट जो नंबर है उसमें उन्होंने बताया है कि Post Graduation डिग्री, यानी कि जिन्होंने एमएससी कर रखी है Microwave Science या इलेक्ट्रॉनिक्स में और फर्स्ट डिवीज़न है एंड नेट क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं, तो वो एलिजिबल हैं for this juniorresearchfellow post. या फिर जो ग्रेजुएट हैं, बीई BTECH कर रखी है उन्होंने माइक्रोवेव Engineering और इलेक्ट्रॉनिक्स में फर्स्ट डिवीज़न विद नेट या GATE, then also eligible for this juniorresearchfellow. यदि किसी का गेट क्वालिफाई नहीं है और उन्होंने Post Graduation कर रखी है Microwave Engineering और इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो भी वो एलिजिबल हैं। GATE is not mandatory for post graduate student in microwave और Electronics Engineering स्टूडेंट्स। तो अभी चलते हैं हम Mechanical के बारे में, जो इन्होंने एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो हम पढ़ते हैं। तो Mechanical में क्या है कि Mechanical के जो ग्रेजुएट डिग्री कर रखी हैं जिन्होंने, तो उनको गेट या फिर नेट क्वालिफिकेशन ज़रूरी है। और Post Graduate डिग्री जिन्होंने कर रखी है Mechanical में, तो उनको गेट का स्कोर होना ज़रूरी नहीं है। लेकिन आपकी जो Graduation है और Post Graduation में है उसमें आपका फर्स्ट डिवीज़न ज़रूरी है। तो अब ये पता होना चाहिए कि जो इस आ, का जो ड्यूरेशन क्या रहेगा, यानी कि समय क्या रहेगा, ड्यूरेशन ऑफ पोस्ट। तो आपकी जो ये पोस्ट है वो आपका दो साल का समय रहेगा। दो साल तक आप इस प्रोजेक्ट पे कार्य काम करेंगे और आपको जो STIPEND मिलेगा वो थर्टी वन थाउजेंड 31,000 per month plus house rent allowances as per rule. ठीक है, जनरल कंडीशन क्या है? Age not exceeding 28 years as on date of interview. जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा उस दिन से लेकर आपकी एज 28 साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए। फिर भी रिलैक्सेशन दी गई है S C S T candidate के लिए 5 ईयर की, ठीक है, 5 साल की रियायत दी गई है S C S T candidate के लिए या फिर physically handicapped, and 3 year for OBC. OBC candidate के लिए 3 ईयर रिलैक्सेशन दी गई है। Those who belong to SC, ST, OBC are required to produce the original caste certificate issued by the competent authority. जो SC, ST, OBC के जो कैंडिडेट हैं, यदि वो चाहते हैं कि उनको एज में रिलैक्सेशन दिया जाए तो उनको ओबीसी सर्टिफिकेट या फिर जो उनका ओरिजिनल SC, ST certificate है वो दिखाना होगा। और जो हैंडीकैप्ड हैं उनको अपना मेडिकल सर्टिफिकेट दिखाना होगा जो कि इशूड किया जाता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल द्वारा या फिर मेडिकल बोर्ड द्वारा। ठीक है। No TA will be paid, कोई किसी प्रकार का टीए पेड नहीं किया जाएगा। तो अभी क्या है, procedure of attending interview. The eligible qualified candidate can walk in for interview at the venue of the date and time as mentioned below. अब इन्होंने कहा है कि जो भी कैंडिडेट अपने आप को एलिजिबल मानते हैं वो हम जो नीचे ये दिखा रहे हैं उस दिन और उस स्थान पे आके अपना इंटरव्यू दे सकते हैं। तो देखते हैं इनका स्थान और समय क्या है। JRF position serial number 1, serial number 1 यानी कि जो माइक्रोवेव Engineering के स्टूडेंट थे या फिर Electronics Engineering के स्टूडेंट थे उनके लिए, तो उनका जो टाइम रखा है इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स या माइक्रोवेव Engineering के स्टूडेंट के लिए मंडे टेंथ जनवरी 2022, और इन्होंने ये स्थान रखा है centre for learning and development Bharat electronics, ये स्थान है। ठीक है, आप देख सकते हैं। अगर हम बात करते हैं JRF serial number 2, ये है Mechanical Engineering के स्टूडेंट के लिए। ट्यूसडे को रखा है 11th जनवरी 2022, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बेंगलोर में है, near BEL circle bus stand.
और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात ये है कि आपका टाइम क्या रहेगा, तो टाइम भी यहाँ इन्होंने शो किया है। Candidate must report at the venue at nine thirty, नौ बजकर तीस मिनट पे आपको रिपोर्ट करना है वहाँ। ये स्थान जो मैंने आपको बताए हैं इस जगह। आशा करते हैं आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी और हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। आशा करते हैं कि आप JuniorResearchFellow in MTRDC DRDO के तहत कार्य करें और इस देश के लिए अपना महत्वपूर्ण योगदान दें। जय हिंद, वंदे मातरम।